वंचित बहुजन आगाडी प्रमुप प्रकाश आमबेड कर इन्होंने केंदर सरकार को शराबी की उपमा दी है इन्होंने कहा कि शराबी जब अपने मेरत से कमाई पैसों से शराब पिता है तो कुछ नहीं मगर जब उसे शराब पीनी होती है वो कभी कभी घर के सामान भी बेज़ देता है ऐसे ही काम सरकार कर रही है पाइब देगे जिसतेर ऐसे एक शरावी होता है, अपनी शराव के लिए वो अगर खमाता है तो किसी को पर अबर के मीधैं था छो उसी तरह से आप जो है केंद सरकार ने पिछला बज़ेट जो दिया था उसमें काहा था करीब परीब 24 लाग करोड सरकार की आमधनी होगी रेविन्यू होगा लेकिन नवेंबर में इकनामिक सर्वी आफ इंडिया इकनामिक डिपार्टमेंट का जो सर्वी आया है उसे यही कहा गया है कि सिर्फ ग्यारा लाग करोड इकठा हुआ है रेविन्यू इकठा हुआ है देश को चलाने के लिए यह अंदाज है कोई आकड़ा फिक्स नहीं है 14 कम से कम 14 लाग करोड उसको लगते है तीन मेह में में सर्कार को जो है वो तीन लाग करोड इकठा करना जरूरी है तब जाके यह सर्कार चल सकती है सर्कार को यह अंदाज आ चुका है कि इतना इंकम नहीं हो सकता है इसलिए सर्कार ने जो नव रतना कमपनिया जो है उनको बेशने को निकाला है जिनकी एक एक की लागत जो है वो सरकार को हर साल कम से कम दस हजार करोड इंकम देती है अगर नो कमपनियों को हम लोग इसाब लगा है तो कम से कम एक लाग करोड जो है सरकार को आंदानी देती है ये सोने की चिडिया है सोने की चिडिया को संभाल के रखने के बज़ा है ये सरकार सोने की चिडिया बेशने निकली है और इसलिए हमनों कहते है कि जिस तरह सरावी अपनी सराव के लिए अपने गेने कपड़े बेश देता है उसी तरह ये सरकार अपने को सरकार में रखने के लिए सोने की चिडिया बेशने नहीं निकली है और इसलिए इस विरोध में 24 जन्वरी को महाराश्चा बंद का खौल दिया है मैं उमीद करता हूँ कि इस देश महाराश्चा के रईवासियों को कि वो हमको पूरी तरह से समर्थन करेंगे और बंद शांती पूर्वक होगा इसको भी देखेंगे भारत के महत्वपूर्ण कमपणियों में जिस सरकार को आवक है ऐसे नवरतन आर्थिक संतुलंद बनाए रखने के लिए बेच रही है इसी कारण 24 जन्वरी को विविद संगटना को साथ लेकर महाराश्चा बंद करने वाली है आगे उन्होंने कहा इंदु मिल बंद रहे दॉक्तर बाबा साहिब अंबेड करकी प्रतिमा पर लगने वाला पैसा वाड़िया अस्पताल देने की मांगी बंबई हाई कोट के एक जज्ड ने कहा था कि बंबई में इंदु मिल की जगा जो बाबा साहब की मुतला पुतला ख़ड़ा किया जा रहा है वो निर्जीव है और निर्जीव पुतले पर इतना खर्च करने के बज़ा है वाड़िया होस्पिटल को ही ये पैसा अगर दे जाए तो शायद बच्चे जो इस देश के बविश्य है वो बढ़ जाए इसलिए सरकार से भी और कोट से भी आगर कर रहा हूं कि ये जो पुतले का पैसा जो है वाड़िया होस्पिटल कर को सुपूत किया जाए यही मेरी बिंती है